नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं मल्टी कलर का एक खूबसूरत सा डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे आप किसी भी ladies प्रोजेक्ट में या फिर बच्चों के प्रोजेक्ट में डालेंगे, ये बहुत अच्छा लगेगा। देखिए, सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकता है। इसे बनाने के लिए हमें चार के मल्टीपल फंदे चाहिए और एक फंदा एक्स्ट्रा। डिज़ाइन चार लाइन में बनके तैयार होता है। बॉर्डर बनाने के बाद आप उसी रंग के ऊन से सामने से सभी फंदे सीधे बुन लेंगे और पीछे से सभी फंदे उल्टे। तीसरे लाइन से हमारा डिज़ाइन स्टार्ट होगा। तो अपने दूसरे कलर के ऊन से एक फंदा सीधा बुनेंगे, फिर तीन फंदा स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर तीन फंदा स्लिप करेंगे, एक दो तीन, फिर एक फंदा सीधा। तो एक दो तीन फंदा स्लिप करना है और चौथे फंदे को सीधा बुनना है। तो इन्हीं चार फंदों को दोहराते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। तीन फंदा स्लिप करेंगे और चौथे फंदे को सीधा बुनेंगे, तीन फंदा स्लिप करेंगे और चौथे फंदे को सीधा बुनेंगे। तो इसी तरह करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। तीन फंदा सीधा, तीन फंदा स्लिप करना है, चौथे फंदे को सीधा बुनना है, तीन फंदा स्लिप करना है, चौथे फंदे को सीधा बुनना है। तो इस तरह हमारा पहला लाइन कंप्लीट होता है। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। ये हमारे डिज़ाइन का दूसरा लाइन है। तो दो फंदा, दो फंदा हम उल्टा बुनेंगे, फिर दो फंदा उल्टा बुनेंगे और एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, फिर एक फंदा स्लिप करना है, फिर तीन फंदा उल्टा, एक दो
तीन, फिर एक फंदा हम स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा उल्टा, एक दो तीन, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा उल्टा। तो इस तरह तीन फंदा उल्टा बुनते हुए एक फंदा स्लिप करते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे।
और लास्ट में दो ही फंदा उल्टे आएंगे। तो शुरुआत में भी दो फंदे उल्टे बुने गए थे और लास्ट में भी दो फंदे उल्टे बुने गए हैं और बीच में तीन तीन फंदे उल्टे। अब ये डिज़ाइन का तीसरा लाइन है और सामने से, तो तीसरे लाइन में हम सभी फंदे सीधे बुन लेंगे। तीसरी लाइन में सभी फंदे सीधे। डिज़ाइन बहुत ही आसान है और बेहद खूबसूरत। बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं। आप इसे किसी भी ladies प्रोजेक्ट में डालें या फिर बच्चों के प्रोजेक्ट में डालें, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। और चौथी लाइन में भी सभी फंदे उल्टे बुन लिए जाएंगे। तो एक रंग के ऊन से हम चार लाइन बनाएंगे। उसके बाद हम इन्हीं चार लाइनों को दूसरे कलर के ऊन से बनाएंगे। तो हर चार लाइन बाद हमें अपने ऊन का कलर बदलना होगा। यहाँ पे मैंने तीन कलर इस्तेमाल किया है।
दूसरे कलर के ऊन से चार लाइन बनाने के बाद फिर मैं पहले कलर के ऊन से एक फंदा सीधा, तीन फंदा स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर तीन फंदा स्लिप करेंगे। तो हर बार ऊन बदलने के पहले मैंने अपना पहला कलर लगाया है। इस तरह पहला कलर, फिर दूसरा कलर, फिर पहला कलर, फिर तीसरा कलर, इस क्रम में मैंने ऊन के कलर को चेंज किया है। रॉन्ग साइड में दो फंदा उल्टा, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा उल्टा, यानी हमारा दूसरा लाइन।
तीसरी लाइन में सभी फंदे सीधे बुन लिए जाएंगे। बुना हुआ फंदा और स्लिप किया हुआ फंदा सभी फंदे सीधे बुन लिए जाएंगे। और चौथी लाइन में सभी फंदे उल्टे। तो चार लाइन का ये हमारा रिपीटेड डिज़ाइन है। मैंने तीन कलर इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो इसे बचे हुए ऊन का इस्तेमाल करते हुए मल्टी कलर में बना सकते हैं, या फिर सिर्फ दो रंग में भी अगर इसे बनाएंगे तो भी ये बहुत ही सुंदर लगेगा। तो आप इसे किसी भी तरह इस्तेमाल करेंगे, ये डिज़ाइन हमेशा सुंदर लगेगा। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड।